Assalamu alaikum everyone, welcome to Ayesha Medical Education. I hope you all are fine and good state of your health. I am uploading this video after a long time on this channel. आज से जो है वो हम इंशाल्लाह रेगुलर वीडियो स्टार्ट करेंगे। सो, मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि मैम प्लीज़ physiology स्टार्ट करें। सो, अब जो है वो हम physiology स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग सबसे पहले जो मैंने सेक्शन स्टार्ट किया है मेडिकल physiology का, वो है हमारे पास Renal Physiology and skin, ठीक है। सो, अगर आपको भी किसी स्पेसिफिक टॉपिक पे वीडियो चाहिए, अगर आपको कोई टॉपिक जो है वो अंडरस्टैंड नहीं हो रहा तो आप मुझे कमेंट करें, इंशाल्लाह मैं उस टॉपिक पे वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। सो, अब से जो है वो हम रेगुलर वीडियोज़ बनाएंगे। So this is the section जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है Renal Physiology and skin, ठीक है। उसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो है हमारे पास overview of kidney. Mean जो kidney है उसका सारा का सारा हम इसमें ओवरव्यू देखेंगे और इस ओवरव्यू में जो हम स्टडी करने जा रहे हैं वो है हमारे पास इसकी फंक्शनल anatomy and physiology, ठीक है। सो इसमें हम सारी की सारी इसकी फंक्शनल anatomy and physiology देखेंगे। सो, सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो रीनल सिस्टम है, हम इसको यूरिनरी सिस्टम भी बोलते हैं एंड एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है। जो रीनल सिस्टम है वो हमारे पास क्या होता है, यूरिनरी सिस्टम भी होता है और दी एक्सक्रीटरी सिस्टम। और ये किस पे कंसिस्ट होता है, a pair of kidneys, pair of ureters, a urinary bladder and urethra. Mean हमारा जो यूरिनरी सिस्टम है इसमें क्या होता है, दो kidney होते हैं, दो ही यूरेटर होते हैं, एक यूरिनरी ब्लैडर होता है और एक यूरिथ्रा होता है, ठीक है। हमारी बॉडी जो है वो क्या करती है, वेस्ट प्रोडक्ट्स को जो है वो एक्सक्रीट आउट करती है डिफरेंट सिस्टम के थ्रू। उसमें जो है वो यूरिनरी सिस्टम भी आता है और दी रीनल सिस्टम। रीनल सिस्टम क्या करता है, यूरिन की फॉर्म, यूरिन फॉर्मेशन करता है और बॉडी से एक्सक्रीट आउट करता है। उसके अलावा अदर फंक्शंस भी परफॉर्म करता है। अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो वो क्या करता है, फीसिस के फॉर्म में जो है वो वेस्ट प्रोडक्ट को एक्सक्रीट आउट करता है। स्किन जो है वो साल्ट्स और वाटर को जो है वो एक्सक्रीट आउट करती है। लिवर क्या करता है, टॉक्सिक जो है जो भी टॉक्सिन्स या बैक्टीरिया है उसको एलिमिनेट या एक्सक्रीट करता है, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास लंग्स हैं, लंग्स से करते हैं सी ओ टू की फॉर्म में जो है वो उसको एक्सक्रीट आउट कर देते हैं वेस्ट को। सो, जो रीनल सिस्टम है उसका मेन फंक्शन क्या होगा हमारे पास, यूरिन फॉर्मेशन। सो सबसे पहले हम देख लेते हैं इस kidney को। ये जो मैंने डायग्राम ड्रॉ किया है इसके अंदर जो है वो हम इसके स्ट्रक्चर को देखेंगे, मीन इसकी फंक्शनल anatomy देखेंगे, मेन मेन जो हमारे फंक्शंस के रिलेटेड है, ठीक है। सबसे पहले ये जो है वो हमारे पास क्या है, इसका मैंने ये इस तरह से क्रॉस सेक्शन ड्रा किया है। ये जो ग्रीन लाइनिंग है, जो आउटर ग्रीन लाइनिंग है, ये क्या होती है हमारे पास, आउटर मोस्ट कवरिंग होती है हमारे kidney की, जिसको हम बोलते हैं रेनल कॉर्टेक्स, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, रेनल कॉर्टेक्स। उसके बाद आ जाते हैं हमारे पास ये जो आपको पायरामिडल शेप जो स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, ये क्या होता है हमारे पास सेकंड पार्ट होता है। कॉर्टेक्स से जब हम अंदर मूव करते हैं तो क्या आ जाता है हमारे पास, रेनल पायरामिड्स आ जाते हैं, ठीक है। इसको मिडोलरी पायरामिड्स भी बोलते हैं, ठीक है। मिडोला आता है, कॉर्टेक्स के बाद है मिडोला। सो इसको मिडुलरी पायरामिड्स और दी रेनल पायरामिड्स बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद आ जाता है ये हमारा साइनस का पोर्शन, इसको रेनल साइनस बोलते हैं, जो कि हमारा थर्ड पार्ट होता है kidney का। इसमें आ जाते हैं हमारे पास calyx, this is the minor calyx, ठीक है, दिस इज मेजर कैलिक्स। ये है हमारे पास पेल्विस, ठीक है, ये ड्रेन करते हैं पेल्विस में। पेल्विस से नीचे कौन सा पाइप बन जाता है, यूरेटर, ठीक है।
Then pelvis के बाद ये हमारे पास क्या बन जाता है, यूरेटर, ठीक है। यूरेटर क्या करते हैं, हमारे पास टू यूरेटर होते हैं जो दोनों किस में लीव करते हैं, ब्लैडर में। और ब्लैडर क्या करता है, टेम्पोरेरीली हमारे यूरिन को स्टोर करता है। बेसिकली टू किडनीज, उनसे आएंगे दो यूरेटर, दोनों यूरेटर किस में आ जाएंगे, ब्लैडर में। और ब्लैडर के थ्रू जो है वो ब्लैडर में टेम्पोरेरीली यूरिन जो है वो स्टोर होता है। Then वो ब्लैडर जो है वो किस में एम्प्टी हो जाता है, यूरिथ्रा में, और यूरिथ्रा के थ्रू जो है वो हमारा यूरिन बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाता है, ठीक है। सो ये वही यूरेटर है जो किस में जाके लीव करेगा, ब्लैडर में, ठीक है। ये हमने थोड़ा सा डायग्राम को देख लिया ब्रीफली, अब हम डिटेल यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। kidney जो है वो इसकी अगर डेफिनेशन की बात करें तो kidney हमारे पास क्या होता है, it is a compound tubular gland covered with connective tissue capsule. जो हमारा kidney है एक क्या है, ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर है और ग्लैंड है। ट्यूब्यूलर क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे ट्यूब्यूल्स हैं जिनको हम नेफ्रॉन बोलते हैं। मिलियंस ऑफ द नेफ्रॉन हैं जो कि हमारा main tubular structure of kidney बनाती हैं, जिसके अंदर क्या होता है, यूरिन फॉर्मेशन होता है। सो ट्यूब्यूलर क्यों हुआ, नेफ्रॉन की वजह से, ठीक है। और अगर हम ग्लैंड की बात करें, ये ग्लैंड क्यों है, क्योंकि ये बहुत सारे हार्मोन्स प्रोड्यूस करता है, ठीक है। सो हमारा kidney क्या हुआ, ट्यूब्यूलर ग्लैंड है जो कि कवर होता है कनेक्टिव टिश्यू कैप्सूल से, ठीक है। अब हम बात करते हैं हाइलम की। हाइलम कहाँ होता है? हाइलम बेसिकली एक डिप्रेशन को बोलते हैं, मीन एक गड़ा या डीपेंड स्ट्रक्चर, ठीक है। वो कहाँ पे होता है, medial border of the kidney, ठीक है। ये क्या है, मीडियल बॉर्डर हमारे kidney का, और इसके अंदर क्या है, एक डिप्रेस स्ट्रक्चर है जिसको हम बोलते हैं हाइलम। और हाइलम के अंदर क्या होता है, बहुत सारी आर्टरीज, ट्राइब्यूटरीज और नर्व्स जो है वो इसके अंदर जारी होती हैं और पेल्विस जो है वो लीव कर रहा होता है। सो इस हाइलम के थ्रू बहुत सारे स्ट्रक्चर एंटर और लीव करते हैं kidney को, ठीक है। इसको हम बोलते हैं hilum. Here is the, this point is hilum, ठीक है। अब हम देख लेते हैं इसके पार्ट्स पे आ जाते हैं, outer cortex, inner medulla, renal sinus, ठीक है। This is the outer cortex, green red portion क्या है, रेनल मेडोला है, ठीक है। और जो रेनल साइनस है वो ब्लू कलर में मैंने ड्रॉ किया, ठीक है। सबसे पहले हम देख लेते हैं आउटर कॉर्टेक्स। आउटर कॉर्टेक्स कैसी होती है हमारे पास, ये एक डार्क एंड ग्रेन्युलर अपीयरेंस होती है, ठीक है इसकी। और इसमें क्या होता है, जो कॉर्टिकल टिश्यू है वो क्या करते हैं, पेनिट्रेट करते हैं किसमें, मेडोला में, ठीक है। These cortical tissue penetrate in the medulla in the form of columns of Bertin, ठीक है। बेसिकली ये जो क्या है ग्रीन स्ट्रक्चर हमारे पास क्या है, कॉर्टेक्स। सो यही ग्रीन स्ट्रक्चर इस तरह से इन मेडोला के दरमियान पेनिट्रेट करता है, ठीक है। ये वाला जो मैं अब ड्रॉ कर रही हूँ ये क्या है, कॉलम्स ऑफ बर्टिन, ठीक है। इस तरह से जो कॉर्टिकल टिश्यू जो है वो मेडोला के दरमियान पेनिट्रेट करता है उसको हम बोलते हैं columns of Bertin. These are the columns of Bertin. Next आ जाता है हमारे पास मेडोला, ठीक है, इनर मेडोला। इनर मेडोला में क्या होता है, ये मेडोलरी या पायरामिडल स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। It contain tubular and vascular structures arrange in Parallel radial lines. Basically हमारा kidney सारा का सारा ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, सो इसके ये जो सारे ट्यूब्यूल्स हैं वो रेडियल लाइंस की फॉर्म में अरेंज होते हैं, किसके अंदर, मेडुला के अंदर, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो मेन मेडुलरी मैस होता है ना इसका, जो मैंने रेड कलर में ड्रॉ किया ये सारा क्या है, मेडुला है, ठीक है। इसका जो मेन मेडुलरी मैस है वो किस पे कॉन्सिस्ट होता है, एट टू टेन मेडुलरी पायरामिड्स, ठीक है। ये जो इस तरह से ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर हैं इसको हम बोलते हैं पायरामिड्स, ठीक है। सो मेन कितने होते हैं, ये एट टू एटीन होते हैं, बट इस डायग्राम में मैंने कितने ड्रॉ किए हैं, एट ड्रॉ किए हैं, ठीक है। सो एट क्या है, मेडुलरी पायरामिड्स। अगर इनकी हम डायरेक्शन की बात करें तो इनकी जो बेस है मेडुला की वो किसके साथ अटैच है, कॉर्टेक्स के साथ, और जिसकी अपेक्स है वो किस में ड्रेन कर रही है, कैलिक्स में, जिसकी हमने पहले बात की। ये छोटे छोटे क्या हैं, माइनर कैलिक्स हैं, और ये मिलके दो बड़े मेजर कैलिक्स बना रहे हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम रीनल साइनस पे, जिसमें हम लोग मेन जो है वो डिटेल कैलिक्स को देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या आ जाता है हमारे पास रीनल साइनस में एट माइनर कैलिक्स हैं, two to three major calyx हैं और उसके अलावा पेल्विस है, ठीक है। सबसे पहले हम माइनर कैलिक्स की बात करते हैं। बेसिकली कैलिक्स कुछ नहीं है, एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है, ठीक है। जैसे जैसे हमारे पास क्या है, एक पायरामिड है, वहाँ से यूरिन फॉर्म होता है और फॉर्म करके कहाँ पे आ जाता है, माइनर कैलिक्स में, ठीक है। इस तरह से याद करें, जितने पायरामिड्स होंगे ना उतने ही क्या लें कि कैलिक्स होंगे। हर हर पायरामिड के लिए एक एक कैलिक्स है, माइनर कैलिक्स, ठीक है। जैसे हमारे पास क्या है, एट मेडुलरी पायरामिड्स हैं और हर पायरामिड में से एक एक माइनर कैलिक्स अटैच है, ठीक है। This is minor calyx, this is minor calyx, this is minor calyx, minor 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 minor, ठीक है। सो क्या हुआ, एट माइनर कैलिक्स हैं। अब ये माइनर कैलिक्स मिलके two to three major calyx बनाएंगे। These are the two to three major calyx, this one major calyx and this one major calyx, ठीक है। अब ये दो मेजर कैलिक्स यूनाइट करके क्या बना देंगे, पेल्विस बना देंगे। This is the pelvis, ठीक है। ये जो मैंने इसको लेबल किया है ये क्या है, पेल्विस है। अब पेल्विस जो है वो आगे कंटिन्यू करके क्या बन जाएगा, यूरिटर बन जाएगा, ठीक है। सो हम क्या पढ़ रहे थे, रीनल साइनस। रीनल साइनस में हमने देखे minor calyx, major calyx, pelvis. उसके अलावा क्या होगा, renal artery, nerve, veins, tributaries और अदर स्ट्रक्चर होंगे, ठीक है, जिसको एंटर और लीव करेंगे।